फ्रेंड्स, अगर आप इंडेक्स mutual fund में invest करना चाहते हैं तो आज के वीडियो में हम आपके लिए फोर इंडेक्स mutual fund लेके आए हैं, जिनका हम डिटेल्ड कंपैरिजन करेंगे, ताकि अगर इन चार में से हमारे को एक best index mutual fund find out करना हो तो वो कौन सा होगा। लेकिन इससे पहले यदि आप इंडेक्स mutual fund होते क्या हैं, इंडेक्स mutual fund कैसे काम करते हैं और इंडेक्स mutual fund दूसरे mutual fund के कंपैरिजन में किस तरह से डिफरेंट होते हैं, अगर ये नहीं जानते तो हमारी ये वाले वीडियो देखिएगा। इसका लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लगा दिया है, आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि index fund क्या होते हैं, कैसे काम करते हैं। एक और रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स हमारी कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट करें तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। फ्रेंड्स आइए अब हम देख लेते हैं कि कौन से वो चार इंडेक्स mutual fund है और कैसे काम कर रहे हैं, क्या क्या इनमें डिफरेंसेस है और कौन सा बेस्ट इनमें इंडेक्स mutual fund है। आइए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे पहला इंडेक्स mutual fund लिया है, वो आपका UTI Nifty index fund direct growth. दूसरा है यहाँ पे ICICI Prudential Sensex index fund direct growth. तीसरा लिया है HDFC index Sensex direct plan growth और चौथा लिया है Nippon India index fund Sensex plan direct growth. Friends, यहाँ पे आपको इनके नाम से पता चल रहा होगा कि कौन सा index fund है जो किस इंडेक्स को फॉलो कर रहा है। इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। सबसे पहले हम जान लेते हैं इनकी बेसिक इन्फॉर्मेशन कि ये mutual fund कब स्टार्ट हुए हैं। तो यहाँ पे ICICI Prudential sensex index fund है जो 2017 से आया था, बाकी तीनों index fund 2013 से आए थे जो कि काफ़ी पुराने फंड हैं। नेक्स्ट देख लें हम कैटेगरी, तो ये चारों ही mutual fund है जो लार्ज कैप कंपनीज में invest करते हैं। आगे बात करेंगे हम कि कौन कौन सी लार्ज कैप कंपनी है, कितने कितने में invest करके चलते हैं। इससे पहले हम रेटिंग देख लेते हैं यहाँ पे। तो UTI nifty index fund और ICICI Prudential sensex index fund दोनों की थ्री स्टार रेटिंग है और बाकी जो HDFC और Nippon India है दोनों की फोर स्टार रेटिंग है। नेक्स्ट देख लेते हैं हम इनके एक्सपेंस रेशियो। एक्सपेंस रेशियो वो होता है जो आप आपके इन्वेस्टमेंट के बदले कंपनी को खर्चा देते हैं, उसी को एक्सपेंस रेशियो कहा जाता है। तो ये एक्सपेंस रेशियो डायरेक्ट प्लान का है फ्रेंड्स। अगर आप रेगुलर प्लान में invest करेंगे तो आपका एक्सपेंस रेशियो लगभग एक परसेंट बढ़ जाएगा। कोशिश कीजिए कि हमेशा डायरेक्ट प्लान में invest करें। तो यहाँ पे UTI nifty index fund का zero point two zero percent expense ratio है, ICICI Prudential का 0.16% है, HDFC sensex index plan का है 0.20% और Nippon India index fund का है 0.15%। फ्रेंड्स, यहाँ पे इंडेक्स mutual fund है तो इनका एक्सपेंस रेशियो काफ़ी रीजनेबल होता है। वो क्यों होता है उसके लिए मैंने पूरी डिटेल इस वीडियो में बात की हुई है, आप इस वीडियो को एक बार जरूर देखिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद तो यहाँ पे रीजनेबल काफ़ी एक्सपेंस रेशियो इन चारों mutual fund का किसी का भी बहुत ज़्यादा नहीं है। नेक्स्ट देख लेते हैं हम इनके फंड साइज, अभी तक कितना करोड़ इनका असेट अंडर मैनेजमेंट हो चुका है। तो UTI nifty index fund का 5841 करोड़ हो चुका है, ICICI Prudential का 451 करोड़ है और HDFC index sensex plan का 2914 करोड़ असेट अंडर मैनेजमेंट हो चुका है। निप्पन इंडिया का 240 करोड़ ही अभी यहाँ पे असेट अंडर मैनेजमेंट है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे यूटीआई और एचडीएफसी का काफ़ी सही असेट अंडर मैनेजमेंट हो चुका है और ICICI Prudential और निप्पन इंडिया इन दोनों का ही असेट अंडर मैनेजमेंट अभी थोड़ा कम है। नेक्स्ट देख लेते हैं फ्रेंड्स हम इनके एग्जिट लोड। अगर आप समय से पहले इस mutual funds को विड्रॉ कर देते हैं तो फिर आपको किसा एग्जिट लोड पे करना पड़ता है। तो यहाँ पे यूटीआई और ICICI Prudential में कोई एग्जिट लोड नहीं है। एचडीएफसी और निप्पन इंडिया में थोड़ा सा है, 0.25% एग्जिट लोड है। एचडीएफसी में अगर तीन दिन से पहले आप विड्रॉ कर देते हैं, यानी आपने invest किया और तीन दिन में अगर आप इस mutual fund से निकल जाते हैं तो 0.25% आपको पे आउट करना पड़ेगा। और निप्पन इंडिया में invest किया और सात दिन से पहले अगर आप बाहर हो जाते हैं तो 0.25% पे करना पड़ेगा। लेकिन ये कोई बहुत ज़्यादा आपके लिए बाउंडेशन नहीं है, बहुत ज़्यादा दिन नहीं है। नेक्स्ट देख लेते हैं हम इनके फ्रेंड्स एसआईपी। अगर आप इन mutual fund में invest स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपको मिनिमम कितने अमाउंट की एसआईपी करनी पड़ेगी। तो यूटीआई में आप 500 से एसआईपी स्टार्ट कर सकते हैं, ICICI Prudential में ओनली 100 से स्टार्ट कर सकते हैं, एचडीएफसी में भी 500 से स्टार्ट कर सकते हैं, निप्पन इंडिया में भी आप ओनली हंड्रेड रुपीज़ से एसआईपी स्टार्ट कर सकते हैं। तो काफ़ी कम अमाउंट से इन mutual fund में आप एसआईपी शुरू कर सकते हैं। और अगर कोई व्यक्ति वन टाइम इन्वेस्टमेंट करना चाहता है कि मेरे पास तो बस इतना ही रुपए है, मैं तो एक बार डालूंगा उसके बाद फिर मैं नहीं डालूंगा, तो वहाँ पे फ्रेंड्स सिर्फ ICICI mutual fund है, इसमें आप hundred rupees one time invest कर सकते हैं। बाकी इन तीनों ही mutual fund में आप फाइव थाउजेंड से वन टाइम इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं हम इनके बेंचमार्क। बेंचमार्क वही बताएगा फ्रेंड्स कि ये mutual fund जो index fund है हमारे, ये किस इंडेक्स को फॉलो करते हैं। तो यहाँ पे uti nifty index fund है, ये nifty 50 को फॉलो कर रहा है, यानी nifty 50 जो इंडेक्स है वो जो जो करेगा सेम उसी की कॉपी ये हमारा इंडेक्स mutual fund करता है। nifty 50 के अंदर 50 कंपनीज होती है, तो वहाँ पे जिस वेटेज में nifty 50 उन कंपनीज में invest करता है, सेम उसी वेटेज में हमारा uti nifty index fund भी उन्हीं टॉप 50 कंपनीज में invest कर रहा है। तो यहाँ पे कंपनी की तरफ से बिल्कुल अश्योर हो जाना है। सेबी की जो टॉप 50 कंपनी है उन्हीं में ये UTI nifty index mutual fund invest करके चल रहा है, जो कि सारी ही लार्ज कैप है, टॉप जो टॉप 50 कंपनीज है। और बाकी तीनों ही हमारे सेंसेक्स फंड है, ये S and P, B S E, Sensex, T R I को फॉलो कर रहे हैं। तो सेंसेक्स के अंदर टॉप 30 कंपनीज होती है, तो उन 30 कंपनी में सेंसेक्स जिस वेटेज में invest कर रहा है उसी वेटेज में ये तीनों mutual fund उन टॉप 30 कंपनीज में invest करें। तो यहाँ पे भी कंपनी की तरफ से बिल्कुल फ्री हो जाना है। बस ये है कि यूटीआई के पास थोड़ा सा मार्केट बड़ा है, यानी ये टॉप 50 कंपनी में invest कर पा रहा है, जबकि सेंसेक्स के पास थोड़ा सा छोटा है, ये ओनली 30 कंपनीज में invest कर पा रहा है। हालांकि ये सारे ही ओनली ब्लू चिप कंपनीज में invest कर रहे हैं, जो लार्ज कैप की कंपनीज हैं टॉप, उन्हीं में invest करके चल रहे हैं। तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया। अब इनके रिटर्न्स भी उतने ही होते हैं जितने कि इन इंडेक्स के होते हैं। सेंसेक्स को फॉलो कर रहे हैं तीनों, तो सेंसेक्स के जितने रिटर्न्स होते हैं उतने ही इन तीन mutual fund के रिटर्न्स होंगे। और निफ्टी वाला है जो निफ्टी फिफ्टी के रिटर्न्स है उतने ही रिटर्न यहाँ पे uti nifty index fund के होंगे। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अब हम इनके लोकेशन बाय मार्केट के। तो चारों ही mutual fund है जो कि ये 100% अपना लार्ज कैप में invest कर रहे हैं, यानी सेंसेक्स के अंदर 30 कंपनीज हैं और निफ्टी 50 के अंदर 50 कंपनीज हैं। तो ये टॉप कंपनीज होती है, ये सारी ब्लू चिप कंपनी है। तो टोटली लार्ज कैप कंपनीज में ये invest करके चल रहे हैं, कहीं मिड कैप और स्मॉल कैप में बिल्कुल invest नहीं कर रहे हैं। जबकि लार्ज कैप जो mutual fund होते हैं, हमारे एक्टिव mutual funds होते हैं, वो थोड़ा बहुत यहाँ पे मिड कैप और स्मॉल कैप में भी invest कर सकते हैं, जबकि ये 100% प्योर ब्लू चिप कंपनीज में invest करके चल रहे हैं। तो यहाँ पे रिस्क बहुत कम हो जाती है, रिस्क काफ़ी मिनिमाइज हो जाती है। नेक्स्ट देख लेते हैं हम फ्रेंड्स, यहाँ पे हम इनके रिटर्न्स कि लास्ट ईयर्स में इन्होंने कैसे रिटर्न्स परफॉर्म किए हैं। तो ये इस बात मैं पहले ही कर चुका हूँ कि इनके रिटर्न्स उतने ही होते हैं जितने कि उस इंडेक्स के होते हैं। इंडेक्स अगर अच्छे रिटर्न परफॉर्म करेगा तो ये भी अच्छे रिटर्न परफॉर्म करेंगे, और इंडेक्स कम रिटर्न परफॉर्म करेगा तो ये भी रिटर्न्स कम परफॉर्म करेंगे, क्योंकि ये पैसिव mutual fund है और एज it is copy करते हैं ये इंडेक्स की। तो फ्रेंड्स यहाँ पे वन ईयर के रिटर्न की बात करें तो यहाँ पे uti nifty index fund ने परफॉर्म किए 26.26% और बाकी तीनों ही सेंसेक्स mutual fund है, इन्होंने 24 पॉइंट समथिंग परफॉर्म किए। लेकिन अब आप यहाँ पे डिफरेंस देख रहे होंगे कि इनके रिटर्न्स में 24.14, 24.36 और 24.35 कुछ पॉइंटों में फ़र्क दिख रहा है। ये इसलिए दिख रहा है कि ट्रैकिंग एरर का फ़र्क है। ट्रैकिंग एरर क्या होती है मैंने इस वीडियो में अच्छे से बताया फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को एक बार चेकआउट कीजिएगा। तो ये थोड़ा सा फ़र्क है, लेकिन यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी के रिटर्न है जो 26.26% है और इनके 24 पॉइंट समथिंग है। थ्री ईयर के रिटर्न्स की बात करें तो यहाँ पे uti nifty index fund के 20.40 है और बाकी तीनों ही सेंसेक्स प्लान के 20 पॉइंट समथिंग है। यहाँ पे भी कुछ पॉइंटों में फ़र्क है, 20.46%, 20.39% और 20.48%। बहुत माइनर फ़र्क होता है, बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन थोड़ा सा देखने को मिलेगा। फाइव ईयर के रिटर्न की बात करें तो यहाँ पे ICICI Prudential sensex index fund है, ये 2017 से आया था, इसको फाइव ईयर नहीं हुए हैं तो इसके फाइव ईयर के रिटर्न अवेलेबल नहीं है। बाकी तीनों के अवेलेबल है। तो यहाँ पे uti nifty index fund के 17.88% और इन दोनों के 18.5051% है। बहुत ज़्यादा 0.01% का डिफरेंस है, ये माइनर फ़र्क है इनमें, ये ट्रैकिंग एरर की वजह से होता है। और सिंस इंसेप्शन यानी जहाँ से mutual fund स्टार्ट हुए हैं वहाँ से बात की जाए तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आप यूटीआई के 14.05% है, ICICI Prudential के 16.75 परसेंट है और यहाँ पे H D F C index sensex plan के 14.56 परसेंट है और Nippon India के 14.08 परसेंट। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपने रिटर्न्स भी देखे, हालांकि रिटर्न्स पे इन पे ज़्यादा ध्यान नहीं देना है क्योंकि रिटर्न्स इनके उतने ही होंगे जितना कि आपका इंडेक्स करेगा। अगर इंडेक्स बहुत अच्छे रिटर्न परफॉर्म करेगा तो ये भी बहुत अच्छे रिटर्न परफॉर्म करेंगे। यहाँ पे mutual fund मैनेजर का बहुत ज़्यादा रोल नहीं होता है, उन बस वो वही करते हैं जो कि इंडेक्स कर रहा है। अगर इंडेक्स ने दो कंपनीज को बाहर किया तो ये भी दो कंपनी को बाहर कर देंगे, और नई दो कंपनी ऐड की तो ये भी नई दो कंपनी ऐड कर देंगे। किसी कंपनी में इन्होंने होल्डिंग्स में कुछ चेंज किया है तो ये भी चेंज कर, एज it is उस इंडेक्स की कॉपी करेंगे। तो सेम इनके रिटर्न्स उतने ही आने हैं जितने कि वो इंडेक्स के आ रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा फर्क हो सकता है, वो ट्रैकिंग एरर की वजह से होता है। तो index fund ऐसा होना चाहिए जिसकी ट्रैकिंग एरर कम से कम हो। तो फ्रेंड्स हमने इस वीडियो में सारी चीज़ें समझी। मैंने यहाँ पे आपको कंपनीज के बारे में ज़्यादा नहीं बताया क्योंकि इनकी कंपनीज वही होने वाली हैं जो कि उस पर्टिकुलर इंडेक्स की होती है कि किन किन कंपनीज में इंडेक्स हमारा invest करके चल रहा है, उतना ही परसेंटेज में उन्हीं कंपनी के अंदर ये हमारे इंडेक्स mutual fund है जो invest करते हैं। तो ज़्यादा कोई और सेक्टर्स भी वही होने हैं, तो जिन कंपनीज में invest कर रहा है उन्हीं कंपनी में invest कर रहे हैं, तो सेक्टर भी वही हैं जिन सेक्टर में इंडेक्स हमारा invest करके चल रहा है। अब बात आती है कि हमने इनका कंपैरिजन तो समझ लिया, लेकिन इनमें से कौन सा बेस्ट index mutual fund हम सेलेक्ट करें। तो फ्रेंड्स देखिए, अगर आप nifty 50 को सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे क्या आपको 50 कंपनीज का एक बढ़िया कॉर्पस मिल जाता है कि उस mutual fund के पास कम से कम 50 कंपनी होती है जिनमें वो invest कर सकता है, जबकि सेंसेक्स में ओनली 30 कंपनी होती है। अगर आप nifty 50 इंडेक्स को फॉलो करना चाहते हैं तो uti nifty index fund को सेलेक्ट कर सकते हैं, और अगर सेंसेक्स की तरफ जाना चाहते हैं कि हम तो ओनली 30 कंपनीज है टॉप, उन्हीं में invest करें, तो यहाँ पे आप H D F C index sensex plan में invest कर सकते हैं। ये मेरी राय है, बाकी आप अच्छे से एनालिसिस करें और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करें, उसके बाद invest करें। फ्रेंड्स आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। यदि पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और सभी के साथ शेयर कीजिएगा। और अगर आपने मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। और अगर आप डीमैट अकाउंट खुलवाना चाहते हैं, क्योंकि इंडेक्स mutual fund में invest करने का एक और तरीका है बहुत अच्छा है, जो कि होता है ईटीएफ। अगर ईटीएफ में invest करना है तो आपको डीमैट अकाउंट खोलना पड़ेगा। डीमैट अकाउंट खोलने के लिए मैंने यहाँ पे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक लगाया हुआ है, वहाँ पे आप अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से डीमैट अकाउंट खुलवा सकते हैं। फ्रेंड्स मिलते हैं किसी और अच्छे धमाकेदार इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।